गूड आप्टर नून इस्टुटेंट हैपी नियर टुवार्थ इस्टुटेंट नवर्ज की हार्दिक शुपकामने सभी स्टुटेंट्स को नया साल एक जन्वरी एक नई शुर्बात करते हैं इससे पहले अपनी एक क्लास हुई थी जैसा कि मैंने बताया था मेरा नाम आशी शुकला है मैं आपको जुलोजी का एक बुक है आपके इम्मीन सिस्टम, Microbiology and Biotechnology का फर्स्ट उनिट का इम्मीन सिस्टम का टॉपिक है इससे पहले अपन टाइप ऑफ इम्मीन सिस्टम के बारे में बात की थी आज अपन सेल्स के बारे में बात करेंगे इंटरमेडियेट इम्मीन सिस्टम के बारे में बात करेंगे यूमिरल इम्मीन सिस्टम के बारे में बात करेंगे जैसे के अपर ने पहले बताय था, immune system होता क्या है, अपनी body है, अपनी body क्या करती है, protect करती है, ठीक है, protection का काम करती है, और protection किसे बाहर के environment के particle से particle antigen कहलाते हैं physical barrier के बात आये था हम इने physical barrier के थुरू आपके अपने particle protect करते हैं internal antibodies जो बनती हैं आपके immune system के थुरू उससे protect करते हैं अगर body में आपके antigen पहुँच जाते हैं तो protection अलग होता है अगर बाहर से बाहर अगर antigen है तो इसका protection अलग होता है cell of immune system के अपन बात कर रहे थे cell of immune system में आपन बात करेंगे आपके यह जो cells होती हैं कैसे होती है totipotent या pluripotent cells होती है कैसे होती है totipotent and pluripotent हेमेटो पॉइटिक सेल्स की बात होती है हेमेटो पॉइटिक सेल्स की बात कर रहे हैं है हेमेटो पॉइटिक रिलेटेड है हिंग गूरू यानि आपके ब्लड से रिलेटेड है और आपके ब्लड में तीन टाइब की सेल्स पाई जाती है, WBC, RBC and platelets, ठीक है, platelets, WBC ही जो होती है, protection का काम करती है, very important है, WBC आपकी body का immune system develop करती है, ठीक है, तो इस तरीके से अपन इसको describe ना करके, आपन इसको अलग तरीके से describe करते हैं, अलग तरीके से describe करते हैं, progenitor के फॉर्म में lymphocyte, lymphoid progenitor, myeloid progenitor और erythro-progenitor, first क्या होता है, lymphoid, lymphoid progenitor, myeloid progenitor, or erythro-progenitor, erythro-myeloid progenitor, erythro-progenitor and lymphoid progenitor. lymphoid progenitor, hemopartic cells, जो कि आपकी कैसी होंगी, pluripotent होंगी, cell, या फिर multipotent, पता है न, multipotent क्या है ये, stem cell, देखिए, जब embryo की stage होती है, जब baby develop हो रहा होता है, embryo के अंदर, embryo develop हो रहा होता है, उसके आपके, ठीक है, अंदर, embryo जब development चल रहा होता है, baby का जब development चल रहा होता है, तो starting में जो morula, gastula, stage आती है, लेयर बनने से पहले, उसकी कोई cells होती है, last stage, वो cells आपके कैसी होती है, जब कोई organ develop होता है, कोई organ बनता है, तो organ बनने से पहले, वो cells कैसी होती है, कोई साइब बनें चाहिए लीवर ने चाहिए लेगे कीड्नी बने, तो जब layer बनने से पहले, actoderm, mesoderm, endoderm layer बनने से पहले, layer बनने से पहले क्या आप, actoderm को उठालो, mesoderm को उठालो endoderm, actoderm की सारी cells, mesoderm की सारी cells और endoderm की सारी cells, सब भी कैसी होती है, एक जैसी होती है, लेकिन ये कैसी होती है, stem cells के form में work करती है, क्योंकि आगे चलके, एक ही एक मीजोडर्म, एक एक अंडुर्म, एक अंडुर्म, इफ्रेंट टाप के औरगन का डवलप्मेंट करती है, डिफ्रेंट टाप के औरगन का डवलप्मेंट करेगी, यानि एक ही सेल, एक टाइप की सेल आगे चलके डिफ्रेंशियेट हो जाती है, क्या हो जाती है, डिफ्रे प्लाजम ठीक है यह चीजे ब्लड के अंदर रखती है जब कि स्टार्टिंग में बात करें तो इससे भी एक टाइप की सैल थी और वह आपकी कैसी थी हम यह हमेटोपाटिक सैल्स जी प्लूरी पॉर्टें यह मल्टी पॉर्टेंट स्टेंप सैल्स इसलिए कहा जाता है क्यों यह तो इसमें कहा लंधोल block कि सैलोच आफ। म मांदिखक है यह दोनों क्या होते है इंपर्टेंद मेलोड रोंधनud प्लूम साथ यह क्या बनाती है एक तो b cells बनाएंगे B lymphocytic cells और यह क्या बनाती है T cells, ठीक है, B cells बनाएंगे और T cells का formation करते हैं, यह lymphoetic cells हैं और very important cells, आपकी immune system में antibodies बनाने के लिए जो आदेश देती हैं, ठीक है, क्या देती हैं, आदेश देती हैं, आगे को inform करती हैं, वो यह दोनों cell हैं, यह बनाती नहीं है, ऐसा नहीं B cells और T cells को antibodies बनाती हैं, नहीं, inform करती हैं, किसको करती है, B cell inform करती है plasma को, किसको करती है plasma को, और plasma में ही बनता है protein, और protein कौन सा, Antibodies का, कौन सा? Antibodies का protein, ठीक है? Antibodies formation के लिए B-cell इसको करती है, और T-cell क्या करती है? इसको inform करती है, ठीक है? T-cell B-cell को inform करेगी, और plasma cell के पाज है कि protein ना आएगी, protein कौन सा? Antibodies, यह तो भी आपके lymphatic progenitor cells, इसकी अलावा, T-cell के अलावा, natural killer cells का भी formation करती है. Very important, भताया था, natural killer cells क्या होती है? जब phagocytic cell आपकी, क्या करती है? क्या करती है? किसी other antigen को engulf करके phagocyte करती है, जैसे कि penocytic phagocytosys करती है, तो phagocytosys किस के थूँ आ जाता है? Natural killer cells के थूँ ठीक है? Natural killer cells क्यों होती है? Effective cells को सेर्च करती है, उनको destroy कर देती है, होती है, ठीक है, myeloid cells, myeloid cells आपकी कौन से होती है, फेरे तो आप एक बार ये देखिए, दो मिनिट के लिए, देखो एक बार टंसे, अब आपके आती है, myeloid cells, myeloid cells आपकी होती है, आपके three type की, eosinophils, first, second होती है आपकी, एक तो हो गया, eosinophil, second होता है आपके, eosinophils के अलावा आपका second होगा आपके, neutrophils, आपके एक तो eosinophils हो गया, कौन सा हो गया, eosinophils, ठीक है, देखिए, क्या होता है, eosinophils, जब आपके, myeloid की साथ की बात करते हैं, तो myeloid में है granulocyte, 3 से divided होने से पहले ये granulocyte होती है, granulocyte हो ये granulocyte हो टिवाद इंतो 3 type, granulocyte हो टिवाद इंतो 3 type, eosinophils, ठीक है, eosinophils के वाद ठीक है और यह होती है masked cells, यह तीनों टाइप की cells में खास बात क्या होती है, इनकी पास large nucleus होता है, क्या होता है, large nucleus and granules present होते है, यह लाज large nucleus होता है और क्या होता है, fragment of nucleus, large nucleus भी होता है और becoming fragment of nucleus, यह expressed, यह लोगिया, हो या नुट्रोफिल्स हो गया, mass cells हो गया, ठीक है mass cells हो गया, यह आपके कैसी cells होती है आपकी, eosinophils हो गया, neutrophils हो, mass cells हो गया, large nucleus, fragment of nucleus रखती हैं, जो कि यह granulocyte cells कहलाती है, ठीक है, यह दोनों ही यह भी आपकी antivore, आपकी protection में help करती है, इमीन सिस्टम क पार्ट है ये भी एक मीन सिस्टम का पार्ट है Erythro Progenitor में Erythro sayte बनता है Erythro site बनता है जो कि RBC का formation करता है ठीक है और आपके सेल्स के अलावा आपकी कौं सी Plasma cell का भी formation होता है क्या होता है Erythrosite का cells का formation होगा Erythro Progenitor इरियोत्रोसाइट से बनाएगी जो आगे चलके किसमें convert होगी red blood cells में, ठीक है, तो यह उतार लीजिए आप, उतार ये यह आपके रित्रोसाइट में, मेगा केरियोसाइट भी cells होती है, मेगा केरियोसाइट, यह इत्रोसाइट होगे आपके, रब करनो इसको, इसमें एक जगे नहीं, इसमें एक चीज और ध्यान रखना, myelard cells के अंदर, यहां में लिख देता हूँ, आपके myelard cells के अंदर एक unknown cells भी होती है, जो आपकी, phagocytic cells जो होती है, phagocytic cells का formation करती है, ठीक है, unknown cells होती है, जो आपके phagocytic cells का, और mast cells का formation करती है, phagocytic cells, mast cells, ठीक है, और एक dendritic cells, phagocytic cells, mast cells and dendritic cells, dendritic cells को यहां पर लिख देता हूँ, ओ, धर वाला थीसरे नंबर का, ठीक है, एक बर वापेज देख लेते हैं हमाने, ठीक है, hemopartic cells, cell of immune system की बात कर रहे हैं, embryo stage चल रहा है, embryo stage में cell का develop में, RBC का development कर रहे हैं, WBC का development के, rate rates का develop कर रहे हैं, ठीक है, यह आगे चलके, late-lates का ही formation करती हैं, ठीक है, hematopartic cells की बात कर रहे हैं, hematopartic cells है, जो pluripotent पी हो सकती है, multipotent cells पी हो सकती है, different-different cells का formation कर रहे हैं, hematopartic cells है divided इंट टी, three type, lymphoetic progenitor, myeloid progenitor and eutropogenitor, ठीक है, lymphoid progenitor, lymphoetic cells formation करती है, B lymphocyte and T lymphocyte and natural killer cells, B lymphocyte information रहे है, plasma को, plasma बनाता है protein, protein किस type का होता है, antibodies type का, myeloid की बात करते हैं, myeloid progenitor, granulocyte and कुछ unknown cells होती है, granulocyte divided into three type, eosinophils, netrophils and mast cells, ठीक है, जो कि एक large nucleus वाली cells होती है, बड़ी nucleus होता है और fragmented nucleus होता है, eryothropogenitor में eryothrocytes होती है, megakaryocyte होती है, eryothrocyte RBC formation करती है, megakaryocyte आपके platelets का formation करती है, इसके unknown cells ही बात कि तो unknown cells होती है, phagocytic cells, mast cells and dendritic cells का formation करती है, जो आपके unknown cells होती ही, इस सारी कैसी होती है, phagocytic cells होती है, जैसा कि मैंने बताया, phagocyte करने वाली होती है, किसी भी bacteria को देखती है, करती है, तो इस तरीके से आपको समझ में आया, कोई दिक्कत नहीं है, कोई problem नहीं है, आगे चलें, एक चीज में बताता हूँ, आपको देहो क्या होता है, एक test होता है, medical related है, एक test होता है, CBC, उस test का नाम होता है complete blood count, ठीक है, जब WBC की बात चल रही है, अपनी system बात की चल रही है, complete blood count में आपके RBC, WBC और platelets की बात करते हैं, ठीक है, तो इसमें WBC की बात करते हैं, normally 10,000 होता है इसका है ना, और जब आपकी कोई infection होता है, कोई infection होता है body में, तो यह counting बढ़ जाती है, 13,000, 14,000, 15,000, 20,000 तक चली जाती है, तो 20,000 तक आगे तक चली जाती है, यह जो counting बढ़ती है, WBC की ऐसा क्यों होता है, यह किस चीज की counting बढ़ती है, यह count जो WBC में कौन सी cells की बढ़ती है, तो यह आपकी जो unknown cells थी, neutrophils या phagocytic cells, T cells और B cells की नहीं बढ़ती है, यह बढ़ती है क्या होता है, phagocytic करने के बाद infection create हो जाता है, क्योंकि वो उसको destroy नहीं कर पाते हैं, इंगाख तो कर लेती है, लेकिन T cell, B cell के पास information positive, time लगता है, इतने में तो आदमी को infection होई जाता है, बुखार वगर आ जाता है, तब antibiotic देने की बहुत जुरुत पड़ती है, कभी कभी क्या होता है, थोड़ा बद infection आदमी कर लेता है, control, एक आते है, humoral, humoral and intermediate immune system, immune, क्या होता है, humoral and intermediate immune system, क्या होता है, humoral and intermediate immune system, देखिए, cell क्या करती है, intermediate का काम करती है, क्या करती है, intermediate का काम करती है, यह नि बॉड़ी में क्या होता है, कोई भी infection होता है, मालो आपने कोई bacteria enter किया, तो bacteria कहाँ पहुचेगा, किस में पहुचेगा, सब से पहले, blood में, simple है, सब से पहले bacteria कहाँ आएगा, blood में, अब blood में जैसे ही आएगा, वो क्या करेगा, किस पर attack करेगा, blood में जाते हैं, इसको क्या मिलेंगी, direct blood में पहुच जाएगा, ठीक है, किस-किस राष्टे से बेक्टरिया पहुचेगा, nose के राष्टे से, normally mouth से, normally skin से, ठीक है, यह normal राष्टे हैं, जिससे bacteria पहुचता है, clear है, अब बात आती है, कि यह कौन सी cell पहुच करता है, तो देखिये, bacteria को थोड़ी पता है, कि यह Wbc यह Rbc प्लेटलेट से क्या है, कौन सी cell है, उसको थोड़ी पता है, बेक्टरिया को नहीं पता, तो वो क्या करती है, normal cell को भी effect करेगी, RBC को भी effect करेगी और WBC को भी effect करेगी ठीक उसको थोड़ी पता है वो तो किसी की भी cell के अंदर चली जाएगी और चली जाने के बाद क्या करेगी उसको effect करेगी उसके metabolic action को changes करेगी तो चाहे RBC हो, चाहे WBC हो, चाहे normal cells हो, तीनों ही के अंदर आगर किसी एक में भी enter करता है virus या bacteria, तो उसकी में कुछ changes लाएगा, ठीक है, वो changes ही बताएंगे, वो changes ही, किसी जैसे normal cell में हो, तो कुछ change लाएगे इसके अंदर, क्या आएगा, changes आएगे, simple सी बात है, कोई नहीं changes के अंदर enter करेगे उस cell में, तो उसके अंदर कुछ ना कुछ तो change आएगा, ठीक है, कुछ ना कुछ तो protein नया बनने लग जाएगा, या protein खतम होने लग जाएगा, DNA, RNA fast काम करेंगे, कुछ ना कुछ तो differentiation आएगा, ये change ही आपकी immune system को response provide कराता है, ठीक है, ये changes immune system को एक signal द और दूसरी cell की बात करें, एक first cell है ये और ये second cell है, तो दौनों के पास कोई transmitter थोड़ी लगा हुआ है, जो इसको ये बताएगी, भाई मेरे पास है ना, bacteria है, तो मेरे को खतम करते हैं, को इनके माउं बोलने की तो है नहीं, ना इनके पास कोई phone है, ना कोई transmitter लगा हुआ और तो कैसे बता चलेगी, इनके एक रूसरी cell के activity को signal के थ्रू है, किस के थ्रू की थ्रू है किस की थ्रू है? जाता है और यह सिगनल कितोर्ड के थूआ किस के थूँआ जाता है kymikल के थूँँ यानि कुछ नी कुछ chemical secret करती है's cell उसके थूँझरे तरह को यह chemical पहुँचा जाता है फिर उस chemical और साथ कप्शेकर करके बताती है कि है इस cell में यह problem, इस cell को यह help की requirement है, इस cell को खतम करना है, इस cell को जिन्दा रखना है, ठीक है? एपॉप्टोसिस करना है, एपॉप्टोसिस एक word होता है, एपॉप्टोसिस, एपॉप्टोसिस में यह होता है, एक सेल दूसी सेल को खतम कर देती है, अपनी एक सेल खुद को ही खतम कर लेती है, ठीक है, दूसी सेल को खतम कर दे, खुद की सेल को डमेज कर दे, ठीक है, तो इस तरीके एक अपोक्तोसिस चले जाती है, खतम, डैथ की बात है, अपोक्तोसिस का मतलग होता है, डैथ हो जाना कभी कभी क्या होता है bacteria के part free form में blood में गोमते रहते हैं ये free form के bacteria भी एक signal provide कराते हैं और ये signal ही आपके किस कहां पर जाते हैं आपके B cell या पिर T cells के पार activate करते हैं या कि तो ये चीज़ संग नहीं ये normally बात बताएं अब अपन इसको practically देखते हैं यहां से start करते हैं first time first time bacteria आया है first time क्या हुआ है bacteria ने body में enter लिया है और उसमें कौन सी cell का effect किया है होगा बताओ WbC में बताएं एक मिट बताएं क्या होगा देखिए फर्स time antigen आता है body में ठीक है first time antigen enter in the body in blood और सबसे पहले macrophages macrophages cells active होगी और इसको क्या कर लेंगी एंगल्फ कर लेंगी ठीक है एंगल्फ करने के बाद क्या कर देंगी इसको macrophages और degrade the bacteria ठीक है bacteria को क्या करेंगी degrade कर देंगी और एक signal provide कर आएंगे degrade तो कर दिया affected cell है किसके बाद signal पहुंचेगा T cells के पास T cells T helper cells के पास जाएंगी T helper cells activate होगी T helper cells क्या करेंगी किसको active करेंगी T helper cell active करेंगी B cell को B cell activate activate हो जाएगी क्या होगी B cell active होगी अब B cell active होगी क्या करेंगी plasma plasma में protein formation कर स्टार्ट कर देगी क्या कर देगी protein यानि antibodies का formation स्टार्ट हो जाएगा ठीक है क्या हुआ आपके क्या देखा इसमें क्या समझा इसको यहां से रब कर रहा हूँ मैं थोड़ा इसको यहां से रब कर रहा हूँ मैं थोड़ा यहां पर अपर नॉर्मल सेल की बात करते हैं नॉर्मल सेल के अंदर क्या किया है bacteria enter कर लिया नॉर्मल सेल में जब बैक्टिरियन एंटर किया तो नॉर्मल सेल कैसी होगी bacterial affected cell होगी ठीक है अब यह bacterial affected cell है यह क्या करेगी cytotetoxic cytotetoxic cells को active करेगी क्या करेगी है cytotetoxic cell को active करेंगी ठीक है cytotetoxic active करेंगी और कुछ chemical release होगा और यह cytotetoxic cells क्या करेंगी cytotoxic cytotoxic release करके यह क्या कर देगी इस cells को क्या कर देगी degrade ठीक है यह फिर dead कर देट किल ठीक है एक तो यह चीज़ होगी ठीक है यहां यहां थोड़ा से देखते हैं यहां की बात करते हैं अपन तो यहां पर क्या हो गया free form antigen है free form antigen कैसा होगा यह तो flagella होगा यह फिर cell membrane होगी ठीक है यह फिर other part होगा free form में जब antigen enter करेगा ठीक है तो free form antigen में flagella हो सकता है cell membrane हो सकती है फिर other part हो सकता है ठीक है वो क्या करेगा directly B site को B cell को क्या करेगा active करेगा ठीक है directly B cell को active कर रहा है यह B cell फिर क्या करेंगी plasma को inform करेंगी और plasma क्या बनाएगा antibodies देखिए first time antigen enter किया complete bacteria complete bacteria enter किया macrophages cells आई macrophages ने क्या होगा engulf कर लिया उसका digest कर लिया और macrophages ने digest is the bacteria and inf और क्या किया T cells को active कर दिया inform कर दिया इनको inform कर दिया ठीक है T cell को active किया T cell ने T helper cells को और T helper cells ने आपके B cells को active किया और B cell active हो गई B cell ने plasma के पार information कुछा है plasma ने antibody formation start कर दी normal cell effective bacteria affected cells होगी cytototoxic cells active cytotoxic subsistence rate degrees इसकी और degrade कर दिया और किल कर दिया cells को अब देखिए तीनों में relation क्या है अब क्या होता यह तो first time है यह जो process है यह कैसा है slow process है क्या है slow process है क्यों क्योंकि यहां पर पहले आपको T cell को बताना होगा T cell आपके B cell को बताएगी B cell आपकी plasma को बताएगी ठीक है यहां क्या होता है we have about discuss of T cells and second second infection second time bacteria enter करेगा तो क्या करेगा यह जो T helper cells है T helper cells helper cells are convert convert into T memory cells T memory cells ठीक है T memory cells यह जो macrophages cells है इसको इस तरीके से भी लिखते हैं macrophages is T memory cells तो यह क्या बन जाएगी T memory cell ठीक है T memory cell यह कौन सी आपकी B cell है B cell are convert B cell B cell are convert B memory cell ठीक है यह हो जाएगी B T memory cell ठीक है अब second time जब infection होगा bacteria enter करेगा तो अब यह उपर वाला process नहीं होगा अब directly किसको information मिलेगी T memory cell को क्योंकि first infection जब हो गया है उसी bacteria का तो first infection में उसकी memory क्या हो गई इस्टोर हो गई है अब यह T helper cells convert into T memory cells में अब T memory cells के पास second information पहुचेगी second time का infection पहुचेगा और second time का infection पहुचते ही T memory cells B memory cells को inform करेगी active करेगी और यह cell active होते ही क्या होगा आप यह plasma cell को active करेंगे inform करेंगे plasma cells उसके लिए क्या बनाने लग जाएंगी antibody का formation करने लग जाएंगे antibody का formation करने हो रहा है ठीक है तो just like antibodies is just like protein का formation कर रहा है जो कि plasma के अंदर होता है प्लास्मा के अंदर यह किया जाता है ठीक है तो first antigen इसके इसके बाद देखिए क्या होता है, इसने इसको inform कर दिया था, active किया था, एक चीज और है, कि first time antigen macrophages is complete होता है, तो इसी समय, यह T helper cells, cytototoxic, cytototoxic cells को भी active कर देती है, क्या करता है, और क्या करता है, degrade कर देता है, ठीक है, cell को, क्योंकि जब M bacteria का infection होगा, तो यह सभी के अंदर पहुंचिका, देख लो एक बार, क्योंकि की समय, जार का। बारिजानक भी a तो क्योंकि फड़ तो, घर्मीघननक सिमक समय, C-T, रब कर दूं इसको रब कर दूं ठीक है आपने समझ लिए इसको तो यहां पर इसको अपन करेंगे अगरी हमेरल्य्मिन सु्टम अभरे इन इन इसको ऐसे बोल सकतने हैं पन ही complete आपका कैसा है है humoral intermediate immune system, ठीक है humoral intermediate immune system clear है, कोई दिक्कत नहीं है, इसको अपन A B P P कहेंगे, A P C, antigen presenting cell, antigen present होता है के अंदर, ठीक है antigen होगा है, first antigen microphysement करेगा, इसको आपका क आपका आपके वागा आपका नहीक है अब इंटरमेटियर में सिस्टम को देखते हैं एक बार system, okay. यह सेल मेडिया टिर्वी सिस्टम भी कहते हैं यह क्या है और यह क्या है और यह क्या है इफेक्टिट सेल है साइटोकाइन देखिए जब क्या होता है मैक्रोफेज जब किसी सेल को मैक्रोफेज में जब कोई बैक्टिरिया एंटर करता है तो बैक्टिरिया इफेक्टिट सेल हो जाती है बैक्टिरियल इफेक्टिट सेल हो जाती है तो यह केमिकल रिलीस करती है इस केमिकल का नाम होता है साइटोकाइन और cytokine क्या करती है, इस cells के उपर क्या होता है, receptor होता है, normal cell है यह आपके न, जो कि आपकी T cell कहलाती है, T cell के पास information जाती है न, तो T cell के पास information पहुंची, T cell, cytokine यह chemical release करती है, chemical लही है, और chemical release करती है, cytokine, जो कि T cells को क्या करती है, active करती है, अब जो ही cytokine है, cytokine, जो ही chemical है, जो कि किसके थुरू, macrophage में bacterial infection होते ही, इसके अंदर कुछ ने कुछ चेंज आते हैं, और जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था है, chemical release करते हैं, और chemical release करते हैं, वो chemical जाके, इसके उपर T cell पर receptor होते हैं, सभी cell पर अपने receptor होते हैं, जो कि एक particular chemical को catch करने का काम करते हैं, उससे यह activity show करते हैं, तो T cell क्या होती है, इससे active हो जाती है, क्या होती है, active, ठीक है, activity show करती है, इसको बनाओ एक बार, करते हैं, इसके साथ ही, IL-12 chemical release करते हैं, जुसको यह auto, auto active करते हैं, यह auto activity show करते हैं, 12 नी 2, IL-2, chemical release करते हैं, खुद को ही यह क्या करते हैं, active show करते हैं, इसके साथ ही, करते हैं, IL-2, IL-4, IL-5, IL-6, और IL-2, ठीक है, IL-4-5-6, IL-2, natural killer cells को भी active करेगी, ठीक है, B cell को भी active करेगी, T cell ही तो active करती ही न, T cell ही active करती ही न, और यह भी आपकी, कोई न, कोई cells को active करेगी, यह भी आपकी, कुछ न, कुछ cells को active करेगी, बनाओ, के बनाओ, यह लह बनाओ, इस दोथ करेगी, और वो गनाओ, ऑ झाल झाल तो आपने क्या देखा साइटोटॉक्स क्या होती है यह आपकी इसको आदो दो दो बार हुए है इस तरीके से सिंपल सी बात है आपको इसमें ज्यादा सोचने की बात नहीं है क्या हापन पड़ रहे है इसके अंदर कुछने को चेंज आते है चेंज आने के बाद क्या होता है इसके अंदर केमिकल रिलीज करती है इस केमिकल साइटो काइंड केमिकल कहते हैं इस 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 इसमें activity T cells के अंदर activity शो होती है इसे receptor होते है receptor chemical को attach कर लिया जाता है IL-2 भी एक chemical है chemical release करता है इसे auto active होता है इसके साथ ही इसके साथ ही IL-2 natural killer cells को active करेगा जो की एक phagocytic cells भी है जो kill करती है effective normal cells को IL-4, IL-5, IL-6 B cells को active करेगे जो की plasma cell में antibody formation के लिए effective करेगे और एक होता है IL-1st जो की T cells को active करता है ठीक है बनाओ इसको बना लिया क्या करती है यह cell कभी कभी आगे जाके Il-2L के थू इसको भी क्या करती है signal provide कर आती है और positive signal देती है यह भी सिगनल देते हैं यह भी इसको T cell A, T helper cell को active करती है, ठीक है, plasma cell antibodies formation करती है, और कुछ chemical यह interferon भी release करते हैं, इंटर फेरोन, ठीक है, कुछ interferon chemical भी release करते हैं, interferon alpha, तो यह T cell E, कुछ chemical release करती है, उस chemical release करके यह क्या करती है, natural killer cells, B cells, plasma cells, defected T cells, T helper cells में activity हो, ठीक है, simple सी बात है, क्या पढ़ा आपनने, दो चीजे पढ़ी, cell mediated, humoral and cell mediated, पहले वाले में भी change हो लें, intermediate नहीं है, cell mediated, humoral cell mediated immune system, जिसमें अपनने बात की, किस तरीकी से, phagocytic cells, जो कि यह phagocytic cells है, macrophages, macrophages के अंदर bacteria जाता है, यह bacteria affected cells है, वो T cells को, T helper को, T helper से B cells को, B cells से plasma cells को, फिर antibody formation होता है, normal cell में affected होता है, तो cytokine cells को pass information जाता है, इसी तरीकी से, अगर free form में antigen हैं, तो directly B cells को affected करते हैं, B cells directly, C cells, plasma cells को information बहुते, plasma cells बहुता है, antibody formation करता है, second time में जब infection होता है, तो first time को जो infection होता है, first response करता है, जिसे के मैंने पहले बताया था, second time को जो infection होता है, second response करता है, क्या होता है, first response के अंदर जो होता है process slow होता है, second response बहुत fast होता है, क्योंकि T cells converted into T memory cells and B cells are converted into B memory cells, first second infection होगा, तो जो activate किया जाएगा, वो T memory cells को active किया जाएगा, T memory cells directly infected, activated to B memory cells directly activated to T memory cells and they inform to a plasma and fastly production of antibodies, that's called as a, इसलिए अब उसका अपने deeply अपने बात की, जब अपने macrophages की बात की तो उसका अच्छे से समझने कोशिज की, तो macrophages को अपने बनाया, उसी चीज की कहानी है जो अपने पड़ीती है न, macrophages है जो bacterial affected cells है न, ठीक है, macrophages है न, जिसके अंदर क्या है, bacteria present है, यह मालवे bacteria है, ठीक है, वो ही कहानी है, यह पीछे वाली, bacteria किस तरीके से, signal के form में, bacterium change होता है, उसी macrophages cells में, कुछ chemicals release करता है, chemicals T cell के पास जाता है, T cells क्या को होती है, receptor होता है, receptor की through क्या होता है, cell active होती ही, कुछ chemicals IL-2 नाम के chemical होता है, IL-2 से active करता है, इसी तरीके से IL-12 होता है, IL-2 होता है, IL-4, 5, 6, IL-1 जो different different cell को active करते है और positive signal, इसे positive signal पहुँचाते हैं, यहां से इस दोनों के बीच में, signal transformation के through एक दूसरे में information पहुँचती है, ठीक है, तो इस तरीके से इस topic को हमने पढ़ा, ठीक है, तो आज हमने तीन चीजों को discuss किया, cell के बारे पढ़ा, जो आपकी immune system की cells थी, जो hematopoietic cells थी, जो अपने pluripotent या फिर multipotent के form में उनको देखा, different different type के cells होती है, ठीक है, उसके अंदर आपको थोड़ा सा एक बार मैं बता देता हूं, उस टाइम भी उस टाइम पढ़ायता था तब, और थोड़ा सा भी बता देता हूं, जो उसके अंदर eryothrocytic cells है, RBC cells है, वो आपकी तो immune system में work करती ही नहीं, वो immune system में help नहीं करती ही, वो RBC आपके oxygen transformation में करती ही, जो की eryothrocyte पढ़ायती, जो mega karyotocyte थी, जो आपकी क्या बनाती है, plasma, ठीक है, platelets, platelets का formation करती है, और दूसरी थी आपकी RBC, जो आपकी RBC का formation कर रही थी, इसक different type की immune system related cells का formation हो रहा था, वो आपकी immune system related है, जिसमे आपकी important थी, आपकी unknown cells, जिसमे आपकी neutrophils, macrophages थी आपकी, neutrophils थी न, दो type की, वो तीन type की cells थी आपकी, ठीक ही neutrophils थी, आपकी mast cells थी, हाँ, third, mast cells ये तीन होई आपकी macrophages, आपकी phagocytic cells है, इसके साथ ही आपकी eosinophils थ आपके यह चीनोफिल्स वाली चैल से वो छोटी सी नूट्रोफिल्स वाली से वह आपकी इसमें help करती है इसके साथ ही first में आपने पढ़ा था WCN T-cells और B-cells जो कि indirectly आपके इमिस सिस्टम को antibodies बनाने में information को transport करने का काम करती है तो इस तरह किसे अपने इसको पढ़ा आज अपन ने तीन topic clear किये कल थोड़ा सा हो सकता है कल next class में अपन इसके बारे में थोड़ा पढ़ेंगे और थोड़ा पढ़के आगे next class में इसके बारे में थोड़ा सा discuss करेंगे और discuss करने के बाद क्या होगा थोड़ा सा इसमें जो कुछ बचा है आपके सिस्टम पढ़ते ही नेक्स चेप्टर स्टार्ट कर देंगे नेक्स जो आपका टॉपिक होगा नेक्स चेप्टर होगा तो आज के लिए बस इतना ही एक पर रिवाइस करना देखना और आप लोगों को वापिस से नवर्ष के हर् आए आप और आगे चलके अच्छा ब्राइट फ्यूचर बनाएं ठीक है ओके थैंक यू